Hello friends, welcome to LK ACADEMY. मैं आकाश मेहता। आज हम डिस्कस करेंगे budget part 2। Budget part 2 है फ्रेंड्स। पार्ट 2 के अंदर जो अपडेशन आया है उसके बारे में हम बात करेंगे। पार्ट 1 के अंदर हमने बजट के स्टेटिक फैक्ट्स के बारे में बात किया था कि बजट क्या होता है, बराबर, बजट कितने पार्ट में डिवाइड होता है, अलग-अलग टाइप की डेफिसिट हमने देखी थी, जीडीपी देखा था, जीडीपी ग्रोथ देखा था, राइट। और आज हम अपडेशन क्या आया है 2023-24 के इस नाइन्टी थर्ड बजट के अंदर, इसके बारे में बात करेंगे। ओके, चलो लेट्स स्टार्ट। कि इस साल का बजट फ्रेंड्स कौन से टाइम पीरियड को ध्यान में रख के बनाया गया है? अमृतकाल को। अमृतकाल कौन सा टाइम पीरियड है? 2022 से लेके 2047 तक का टाइम पीरियड है। तो इसको ध्यान में रख के ये बजट तैयार किया गया है, विजन फॉर अमृतकाल, राइट। ओके, और अमृतकाल के अंदर फोकस एरिया क्या है कि facilitating the ample opportunities for the citizens, specially the youth, to fulfil their aspirations, बराबर ना। सिटीजन्स के हर एक एस्पिरेशन कंप्लीट हो, परिपूर्ण हो, ऐसी गवर्नमेंट की यहाँ पे कोशिश है, right. Providing the strong impetus to the growth and job creation. Job creation और ग्रोथ के ऊपर बहुत ही, अ, स्ट्रॉन्ग तरीके से फोकस किया गया है इस बजट के अंदर, बराबर ना। और मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी को स्ट्रेंथ किया गया है, स्ट्रेंथनिंग प्रोवाइड की गई है, बराबर ना, अ, इस साल के बजट के अंदर कैसे प्रोवाइड की गई है, चलो समझते हैं। सबसे पहले मैं बात करूं कि कौन से मिनिस्ट्री को कितना पैसा अलोकेट किया गया है, अ, इस साल के बजट के अंदर, इसके बारे में पहले बात करते हैं, राइट। तो in 2023-24 the ministries with the highest allocation account for 55% of the estimated total expenditure. मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बजट पार्ट 1 में ही बताया था कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट अलग-अलग मिनिस्ट्रीज को जो पैसा अलोकेट करती है वो कौन से खर्चे में माना जाता है? कैपिटल एक्सपेंडिचर में, कैपिटल एक्सपेंडिचर में, बराबर ना, राइट। और ये टोटल एक्सपेंडिचर मतलब कैपिटल एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, बराबर ना, ये टोटल एक्सपेंडिचर का अगर काउंट किया जाए उसमें से 55% अलोकेशन तो मात्र मिनिस्ट्रीज को किया गया है, बराबर ना, राइट। और उसमें से मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को हाईएस्ट अलोकेशन मिला है, कितना मिला है? Five lakh ninety three thousand five thirty eight crore. Highest allocation किसको मिला है? मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को, ये आपको ध्यान में रखना है, बराबर ना। उसके अलावा road transport and highway, ministry of road transport and highway को कितना मिला है?
Six percent of the total expenditure. Total expenditure का कितना परसेंट? सिक्स परसेंट। यहाँ पे जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को टोटल एक्सपेंडिचर का कितना परसेंट मिला है? थर्टीन पॉइंट टू परसेंट, बराबर ना। रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे को कितना मिला है? Six percent of total expenditure. Railway ministry को कितना मिला है? Five point four percent total expenditure, बराबर ना। और उसके अलावा consumer affairs food and public distribution ministry को कितना मिला है? Four point six percent of total expenditure, बराबर ना, राइट। तो यहाँ पे हर एक लाइन एग्जाम का क्वेश्चन बनाती है, बराबर ना, कि, अ, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को टोटल एक्सपेंडिचर का कितना परसेंट मिला? Thirteen point two percent. Road transport and highway को सिक्स परसेंट मिला, रेलवे को five point four percent third number पे, और consumer affairs food and public distribution को फोर पॉइंट सिक्स परसेंट, बराबर ना। ओके, यस, यहाँ पे मैंने ग्राफ के तौर पे दिखाया है कि टोटल मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को सबसे हाईएस्ट मिला है five point ninety four lakh crore rupees. Ministry of road transport and highway को two point seventy lakh crore rupees, ministry of railway को two point forty one lakh crore rupees, ministry of consumer food and public distribution को two point zero six lakh crore rupees, बराबर ना, राइट। तो आपको ये टॉप फोर याद रखना है, right. Ministry of home affairs को one point ninety six lakh crore rupees, ministry of chemicals and fertilizers one point seventy eight lakh crore rupees, ministry of rural development को one point sixty lakh crore rupees और ministry of communication one point twenty three lakh crore rupees और ministry of agriculture farmer welfare को one point twenty five lakh crore rupees, बराबर ना, राइट। सबसे ज़्यादा किसको अलोकेट किया गया है? मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को, बराबर ना, राइट। यस, यहाँ पे मैंने टेबल के फॉर्म में दिखाया है, बराबर। आप यहाँ पे देख सकते हो टोटल हमारा खर्चा कितना है, टोटल forty five lakh crore rupees का खर्चा है टोटल मिला के, बराबर ना, राइट। जो seven point five percent last year से कितना ज़्यादा है, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट ज़्यादा है, बराबर ना, ओके। और यहाँ पे आप टेबल के माध्यम से देख सकते हो कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे को, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे को लास्ट ईयर के कंपैरिजन में, लास्ट ईयर के कंपैरिजन में इस साल के बजट में forty eight percent, forty eight point six percent पैसा ज़्यादा दिया गया है। सबसे हाईएस्ट ग्रोथ किसके बजट में हुआ है, किसके एलोकेशन में हुआ है? रेलवे मिनिस्ट्री के, बराबर ना, राइट। अ, जो दो हज़ार बाईस तेईस के जो रिवाइज एस्टिमेट हुआ था one lakh sixty two thousand crore rupees उसको एलोकेट किए गए थे, और अभी इस साल के बजट के अंदर देखो कितना, two point forty one lakh crore rupees, forty eight percent ज़्यादा एलोकेशन किया गया है रेलवे मिनिस्ट्री को, ध्यान में रखना है, बराबर ना, right. Food and public distribution को लास्ट ईयर के कंपैरिजन में कम पैसा एलोकेट किया गया है, केमिकल एंड फर्टिलाइजर को भी कम पैसा एलोकेट किया गया है, और एग्रीकल्चर सॉरी रूरल डेवलपमेंट के लिए भी कम पैसा एलोकेट किया गया है लास्ट, लास्ट ईयर के कंपैरिजन में, बराबर ना। तो ये सब, अ, तीन चीज़ें ध्यान में रखनी है, ओके।
ओके, तो अगर मैं budget allocation to the major schemes के बारे में बात करूँ तो प्रधानमंत्री आवास योजना, अ, इस योजना के अंडर में अफोर्डेबल प्राइस के ऊपर, अ, घर मिलते हैं, बराबर ना। तो प्रधानमंत्री आवास योजना रूरल और अर्बन कंपोनेंट को अगर हम साथ में मिलाएँ तो टोटल कितना अलोकेशन किया गया है, 79,590 करोड़ रुपीस का अलोकेशन किया गया है, जो सबसे हाईएस्ट अलोकेशन किया गया है। इस साल के बजट के अंदर अगर आपको पूछा जाए सबसे हाईएस्ट अलोकेशन कौन सी योजना के लिए किया गया है, प्रधानमंत्री आवास योजना, बराबर ना, राइट। और लास्ट ईयर के कंपैरिजन में ये 3.2% ज़्यादा पैसा दिया गया है, बराबर ना, राइट। आपको ये ध्यान में रखना है, राइट, ओके। दूसरे नंबर पे जल जीवन मिशन। जल जीवन मिशन है sir second highest allocation in 2023 to 2024। कितना पैसा अलोकेट किया है जल जीवन मिशन के लिए? 70,000 रुपीज़, अरे 70,000 करोड़ रुपीज़, बराबर ना। जल जीवन मिशन ये वही योजना है जहाँ पे हर घर जल प्रोवाइड करना है 2024 तक, बराबर ना, राइट। तो जल जीवन मिशन इसके भी दो पार्ट है, ग्रामीण और अर्बन। तो ये दोनों पार्ट को साथ में मिला के कितना पैसा अलोकेट किया गया है, 70,000 करोड़ रुपीस, बराबर ना, सेकंड हाईएस्ट, राइट, ओके। यहाँ पे आप देख सकते हो कि कौन सी योजना को, अ, कितना पैसा, अ, दिया गया है, बराबर ना। प्रधानमंत्री आवास योजना कितना पैसा दिया गया है, 79,590 करोड़, सबसे हाईएस्ट एलोकेशन इस साल के बजट का। जल जीवन मिशन, अ, उसके लिए 70,000 करोड़ रुपीस एलोकेट किया गया है, बराबर। लास्ट ईयर के कंपैरिजन में 27% इंक्रीमेंट देखने को मिला है। पीएम किसान योजना के लिए 60,000 करोड़ रुपीस, अ, लास्ट ईयर के कंपैरिजन में सेम, अ, ज़्यादा भी नहीं है कम भी नहीं है। मनरेगा स्कीम के अंदर कितना पैसा एलोकेट किया गया है, 60,000 करोड़ रुपीस, बराबर ना। MNREGA Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, यहाँ पे जो 100 दिन की जो टेम्पररी, अ, जॉब प्रोवाइड की जाती है ना, गारंटीड जॉब। अ, फॉर एग्जांपल अगर आप मनरेगा स्कीम के अंडर में एलिजिबल हो, आपने अप्लाई किया, राइट, और 15 दिन के अंदर आपको जॉब नहीं मिलती है तो 15 दिन के बाद जॉब न मिलने पर भी सैलरी मिलेगी। कितने दिन तक? 100 दिन तक। इसको बोलते हैं गारंटीड जॉब। तो इसके पीछे अभी इस साल कितना पैसा एलोकेट किया गया है, 60,000 करोड़। लास्ट ईयर के कंपैरिजन में 32% कम पैसा एलोकेट किया गया। लास्ट ईयर कितना पैसा एलोकेट किया गया था, 89,400 करोड़ रुपीस, बराबर ना, राइट, ओके। उसके अलावा नेशनल हेल्थ मिशन के लिए 36,000 करोड़ के आसपास, बराबर ना, हाँ 36,000 करोड़, 9.1% ज़्यादा पैसा एलोकेट किया गया है। नेशनल एजुकेशन मिशन के लिए लास्ट ईयर के कंपैरिजन में 19% पैसा ज़्यादा एलोकेट किया गया है, 38,953, बराबर। उसके अलावा modified interest subvention scheme, interest subvention मतलब ब्याज में जो माफ़ी मिलती है, बराबर ना, तो उसके लिए कितना पैसा एलोकेट किया गया है, 23,000 करोड़ रुपीस, बराबर ना, राइट। उसके अलावा स्वच्छ भारत मिशन के अंदर में भी बहुत ज़्यादा पैसा अलोकेट किया गया लास्ट ईयर के कंपैरिजन में बारह हज़ार एक सौ बानवे करोड़ रुपया। लास्ट ईयर कितना पैसा अलोकेट किया गया था? सेवन थाउजेंड करोड़। इस बार कितना ज़्यादा पैसा अलोकेट किया है? सेवेंटी फोर परसेंट ज़्यादा पैसा अलोकेट किया गया है, बराबर ना, राइट। तो आई थिंक आपको समझ में आया होगा। आपको जस्ट इतना ध्यान में रखना है कि भाई जो बड़ी-बड़ी योजना है सबसे ज़्यादा पैसा किसको दिया गया है? प्रधानमंत्री आवास योजना। लास्ट ईयर के कंपैरिजन में सबसे कम पैसा कंपैरिजन में, बराबर ना, कि, अ, स-, किसमें सबसे कम पैसा दिया गया है? तो मनरेगा योजना के अंदर sixty thousand crore. Last year के कंपैरिजन में थर्टी टू परसेंट कम पैसा दिया गया है, बराबर ना, राइट, ओके। तो आई थिंक समझ में आया होगा। ओके, चलो अभी हम बात करते हैं division of budget. Budget actually दो पार्ट में, अ, डिवाइड किया गया है, पार्ट ए और पार्ट बी, बराबर ना। पार्ट बी के अंदर हम टैक्सेस के बारे में बात करेंगे, टैक्स, अ, और नॉन टैक्स के बारे में, और पार्ट ए के अंदर हम सप्तऋषि के बारे में बात करेंगे। एक्चुअली इस साल के बजट के अंदर सात प्रायोरिटी के ऊपर काम किया गया है, सात प्रायोरिटी के ऊपर फोकस किया गया है, उसके बारे में बात करेंगे पार्ट ए के अंदर, बराबर ना। और पार्ट बी के अंदर हम टैक्स प्रपोजल्स के बारे में बात करेंगे। ओके, चलो पार्ट ए चालू करते हैं। जो सात प्रायोरिटी है जो हमको डिस्कस करनी है पार्ट ए के अंदर, वो कौन-कौन सी सात प्रायोरिटी है, पहले तो आपको वो याद रखना है। इंक्लूसिव डेवलपमेंट, सबका साथ सबका विकास, रीचिंग द लास्ट माइल, जो, अ, ट्राइबल पीपल्स हैं वहाँ तक हमको पहुँचना है, इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट के ऊपर काम करना है, अनलेशिंग द पोटेंशियल, पोटेंशियल जो हमारे पास है उसको अनलेश करना है, ग्रीन ग्रोथ रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर फोकस करना है, यूथ के ऊपर फोकस करना है और फाइनेंशियल सेक्टर के ऊपर फोकस करना है। ये सात प्रायोरिटी इस साल के बजट में प्रायोरिटी फॉर्म में रखी गई है। ओके, चलो वन बाय वन सभी प्रायोरिटीज़ के बारे में बात करते हैं। Priority number one, inclusive development. Inclusive development, inclusive development सबका विकास करना है, मतलब किसका विकास करना है? तो सबसे पुअर है, बराबर ना, अ, उसके, उसका विकास करना है, तो एग्रीकल्चर का विकास करना है, बराबर ना। इंक्लूसिव डेवलपमेंट में सबसे पहले किसके ऊपर फोकस किया जाता है? एग्रीकल्चर के ऊपर, बराबर ना, राइट। तो एग्रीकल्चर के अंदर अभी देखो क्या-क्या काम किया है सरकार ने इस अमृत काल के अंदर और क्या-क्या काम करने वाले हैं, बराबर, उसके बारे में बात करेंगे, बराबर ना। एग्रीकल्चर की अगर बात करें तो एग्रीकल्चर के अंदर digital public infrastructure for the agriculture maximise करने की बात चल रही है। इस साल के बजट के अंदर क्या बोला है कि हम एग्रीकल्चर के लिए डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करेंगे। अभी डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब क्या, आपने नाम सुना होगा ई नाम का। ई नाम क्या है? नेशनल एग्रीकल्चर ई मार्केट प्लेस, जैसे हमारे लिए ई मार्केट प्लेस कौन सा है, अमेज़ोन, फ्लिपकार्ट, बराबर ना। उसी तरीके से फार्मर्स और ट्रेडर्स, जो फार्मर्स के पास से चीज़ें खरीदते हैं उनके लिए ई मार्केट प्लेस कौन सा है, ई नाम, राइट। ये ई नाम के ऊपर फार्मर अपनी चीज़ें ऑनलाइन लिस्ट करवा सकते हैं और ये चीज़ों को फॉर एग्जांपल फार्मर यूपी का है और कोई, तो कोई ट्रेडर है फॉर एग्जांपल महाराष्ट्र का, बराबर ना। तो अगर महाराष्ट्र के व्यापारी को यूपी के फार्मर का, अ, ये जो, जो उसने अनाज प्रोड्यूस किया है वो परचेस करना है तो इस प्लेटफॉर्म के जाके वो कर सकता है। मतलब जब इनाम नहीं था तब यूपी का फार्मर बस यूपी के व्यापारियों को ही अपना सामान बेच सकता था, लेकिन इनाम के आने से यूपी का फार्मर देश में कोई भी जगह पे अपना सामान बेच सकता है। तो ऐसी डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने की बात चल रही है यहाँ पे एग्रीकल्चर सेक्टर को डेवलप करने के लिए, ताकि उनकी इनकम बढ़ सके, राइट। समझ में आया फ्रेंड्स? ओके, चलो पहला तो ये काम करना है, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाना है, ओके। उसके अलावा एग्रीकल्चर एक्सेलरेटर फंड तैयार करना है, एग्रीकल्चर एक्सेलरेटर फंड बनाना है। अभी इस फंड में से किसको पैसा दिया जाएगा, तो स्टार्टअप्स को। और कौन से स्टार्टअप्स को, तो जो एग्री स्टार्टअप्स हो गए, एग्रीकल्चर स्टार्टअप्स हो गए, एग्रीकल्चर सेक्टर से रिलेटेड उस स्टार्टअप्स को यहाँ पे पैसा दिया जाएगा ताकि एग्रीकल्चर सेक्टर में इनोवेशन लाया जाए, राइट। तो एग्रीकल्चर एक्सेलरेटर फंड बनाने की बात की है इस साल के बजट के अंदर, राइट, ओके। उसके अलावा आत्मनिर्भर हॉर्टिकल्चर क्लीन प्लांट प्रोग्राम, ये प्रोग्राम, ओके, ये प्रोग्राम के अंडर में 2200 करोड़ रुपया अलोकेट किया गया है। इस प्रोग्राम का मेन उद्देश्य क्या है कि हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स हमको उगाने हैं, उसके लिए जो प्लांट मटेरियल चाहिए ना, वो क्वालिटी वाला प्लांटिंग मटेरियल मिल सके, डिसीज फ्री प्लांटिंग मटेरियल मिल सके। इसके लिए यहाँ पे कितना पैसा अलोकेट किया गया है, 2200 करोड़ रुपया। And outlay of two thousand two hundred crore Atmanirbhar clean plant programme वो लॉन्च किया गया था to boost the availability of the disease free quality planting material for the high value horticulture crops. Horticulture crops मतलब क्या होता है, जो गार्डन क्रॉप्स होते हैं, फ्रूट्स होते हैं, वेजिटेबल्स होते हैं, बराबर ऑर्नामेंटल प्लांट्स होते हैं, उसको बोलते हैं हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स, बराबर ना। तो ये हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स क्वालिटी वाले बनाने के लिए, जो क्वालिटी प्लांटिंग मटेरियल को परचेस करने के लिए, डिसीज फ्री प्लांटिंग मटेरियल को परचेस करने के लिए इतना पैसा एलोकेट किया है, कितना, 2200 करोड़ रुपया। ओके फ्रेंड्स, चलो के बजट के अंदर भारत को global hub for the millets बनाने की बात की गई है, राइट। अभी ये global hub for the millets के ऊपर क्यों फोकस किया है, क्योंकि यूएन के द्वारा 2023 को international year of the millet announce किया गया है। International ईयर ऑफ मिलेट 2023 अनाउंस किया गया यूएन के द्वारा, बराबर ना। तो इसके लिए मिलेट्स के ऊपर ज़्यादा फोकस किया गया इस साल के बजट के अंदर। तो भारत मिलेट्स का ग्लोबल हब बने, बराबर ना, इसके लिए यहाँ पे सरकार के द्वारा, अ, जो हमारा international Indian Institute of the Millet Research है जो हैदराबाद के अंदर, उसको सेंटर ऑफ एक्सेलेंस बनाने की बात चल रही है कि अगर आपको मिलेट्स के ऊपर कोई रिसर्च करना है तो आप इस संस्था के अंदर जाके कर सकते हैं, बराबर ना, ताकि ग-, भारत ग्लोबल हब बन सके मिलेट्स का, बराबर ना। ओके, अगर मैं इसके अलावा बात करूँ तो मिलेट के अंदर India is the largest producer of the millet and second largest exporter of the millets, बराबर ना। तो इसके लिए मिलेट्स के अंदर हम ज़्यादा प्रोड्यूस भी कर रहे हैं, ज़्यादा एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं और इस साल, अ, international year of the millet announce किया गया है। तो ये सभी संजोगों का ध्यान में रखते हुए, ये सजी, ये सभी फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए भारत ने इस साल global hub for the millets बनने का तय किया है, राइट। ओके, तो ये जो हमारा Indian Institute of the Millet Research है वो एक सेंटर ऑफ एक्सेलेंस की तरीके से काम करेगा, जस्ट सिंपल, बराबर ना, राइट। ओके, उसके अलावा अगर बात करें कि एग्रीकल्चर क्रेडिट के लिए, मतलब एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर कितने लाख करोड़ की लोन देने की बात की गई है कि फाइनेंस ईयर 2024 के अंदर एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर कितना क्रेडिट दिया जाएगा, 20 लाख करोड़ रुपीस, बराबर ना, इतना लोन दिया जाएगा। इस साल का टारगेट रखा गया है। लास्ट ईयर का कितना टारगेट था, 18 लाख करोड़, इस साल का कितना टारगेट है, 20 लाख करोड़ एग्रीकल्चर सेक्टर में लोन देने की बात है, बराबर ना, राइट। फिशरीज सेक्टर की अगर बात करें तो फिशरीज सेक्टर के अंदर आपको पता ही है कि फिशरीज सेक्टर के अंदर प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना ये सबसे सक्सेसफुल योजना है फिशरीज सेक्टर के अंदर, बराबर ना। और इस योजना के अंदर में एक सब योजना प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धि सह योजना, प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धि सह योजना, ये योजना लॉन्च की गई है। इसके लिए कितना पैसा अलोकेट किया गया है, 6000 करोड़ रुपीस, बराबर ना। क्यों अलोकेट किया गया है, ताकि इस योजना के माध्यम से fisherman, fish vendors, micro and small enterprise जो फिश सेक्टर के अंदर काम करती है उसको, उसके अलावा जो वैल्यू चेन एफिशिएंसी है उसको बढ़ाने के लिए ये पैसा अलोकेट किया गया है, बराबर ना, राइट। तो फिशरी सेक्टर के अंदर प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धि सह योजना जो फिश सेक्टर के अंदर जो स्मॉल एंटरप्राइज है, माइक्रो एंटरप्राइज है, जो फिशरमैन है, फिश वेंडर्स है, उनको मदद करने के लिए ये स्कीम लॉन्च की गई है, बराबर ना। तो इंक्लूसिव डेवलपमेंट, बराबर, एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर हमने बात की। उसके अलावा एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर हमने क्या क्या इनिशिएटिव्स लेने हैं, कौन कौन से लिए हैं, फिश, फिशिंग सेक्टर के अंदर क्या क्या इनिशिएटिव्स लिए हैं, बराबर ना, उसके बारे में बात की। ओके, ओके, अभी इंक्लूसिव डेवलपमेंट कैटेगरी के अंदर ओके दूसरा एरिया ऑफ फोकस है कोऑपरेशन। एग्रीकल्चर के बाद दूसरा कौन सा है? कोऑपरेशन। और कोऑपरेशन सही तरीके से करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन भी बनाया गया है भारत के द्वारा। और गवर्नमेंट ने कुछ महीनों पहले ही 63,000 प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी को कंप्यूटराइज किया है। 63,000 प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी को क्या किया है? कंप्यूटराइज किया है। कितने पैसे में? 2516 करोड़ के अंदर, बराबर ना, राइट। तो एक तो कोऑपरेशन में ये काम किया है हमने। उसके अलावा गवर्नमेंट ने प्लान किया है set to set up a massive decentralise storage capacity for the farmers to store their produce and realise remunerative prices through the sales at the appropriate times. देखो यहाँ पे गवर्नमेंट क्या कहना चाहती है कि फार्मर्स अपने प्रोड्यूस को अच्छी तरीके से स्टोर कर सके और जब अप्रोप्राइट टाइम आए तब उसको बेच सके। इसके लिए स्टोरेज एरिया कोऑपरेटिव संस्थाएँ स्टोरेज एरिया बनाए, राइट, ताकि वो ज़्यादा प्रॉफिट ना ले फार्मर्स के पास से, बराबर ना, राइट, ओके। उसके अलावा the government also intends to support in setting up of the large number of the multipurpose cooperative societies, primary fisheries societies and dairy cooperative societies in uncovered panchayat and villages in the next five years. तो जितने विलेजेस के अंदर, जितने पंचायत के अंदर कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ एस्टेब्लिश नहीं हो पाई अब तक, उनको कवर करना है नेक्स्ट पाँच साल के अंदर। ये गवर्नमेंट का विजन है, बराबर ना, कोऑपरेशन के अंदर में, बराबर। कोऑपरेशन के अंदर में अभी तक हमने किया क्या है, तो क्या प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी, बराबर ना, जिसको कंप्यूटराइज किया गया है अब तक कितने 63,000 प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी को, पैक्स को, बराबर ना, कितने पैसे के अंदर, 2516 करोड़ के अंदर, बराबर ना। उसके अलावा गवर्नमेंट का प्लान क्या है, तो डिसेंट्रलाइज स्टोरेज कैपेसिटी इंप्रूव करना, number of storage area, number of storage unit बढ़ाना, राइट। उसके अलावा नेक्स्ट पाँच साल के अंदर जो गांव के अंदर, जो विलेज एरिया के अंदर प्राइमरी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ नहीं है, बराबर ना, तो उसको कवर करना, राइट, ओके, ये गवर्नमेंट का विजन है। तीसरा एरिया ऑफ फोकस है हेल्थ एजुकेशन एंड स्किलिंग, बराबर ना। यहाँ पे गवर्नमेंट ने इस साल के बजट में बोला है कि भाई नर्सिंग कॉलेजेस एस्टेब्लिश की जाएगी, 157 नर्सिंग कॉलेज एस्टेब्लिश की जाएगी 157 मेडिकल कॉलेज के आसपास के एरिया के अंदर, बराबर ना। इस साल के आ, इस साल का टारगेट है एक्चुअली। फिर सिकल सेल एनीमिया, एक डिसीज़ का नाम है सिकल सेल एनीमिया, उसको एलिमिनेट करना है, कब तक एलिमिनेट करना है, 2047 तक। तो इसका भी गवर्नमेंट ने प्लान तैयार किया है, राइट। तो इस प्लान को अचीव करने के लिए सात करोड़ पीपल जो जीरो से चालीस साल के बीच में है उनको पहले स्क्रीनिंग करना पड़ेगा, राइट, उनके अंदर अवेयरनेस क्रिएट करनी पड़ेगी इस डिसीज़ के बारे में, राइट। तो ये गवर्नमेंट ने इस साल के बजट के अंदर अनाउंस किया है, राइट। उसके अलावा मेडिकल सेक्टर के अंदर रिसर्च को इम्प्रूव करने के लिए जो आई की लैब्स हैं, Indian Council for the Medical Research की जो लैब्स हैं उनको अवेलेबल किया जाएगा फॉर द रिसर्च के लिए। किसको रिसर्च के लिए? तो public and private medical college के जो फैकल्टी हैं, उसके अलावा जो प्राइवेट सेक्टर के टीम्स हैं उसके लिए, बराबर ना। तो वो लोग सही तरीके से रिसर्च कर पाए, इसके लिए आईसीएमआर की लैब्स को अलोकेट किया जाएगा, राइट। तो हेल्थ, एजुकेशन और स्किलिंग के अंदर इतना काम करना है। उसके अलावा टीचर्स ट्रेनिंग के ऊपर भी फोकस किया जाएगा, राइट, ताकि अगर हमको न्यू एजुकेशन पॉलिसी को सही तरीके से इम्प्लीमेंट करना है तो टीचर्स को भी ट्रेनिंग प्रोवाइड करनी पड़ेगी, जो नई टेक्नोलॉजी है, जो नई तरीके की जो टीच-, अ, लर्निंग मेथड है उसके बारे में। और इसके लिए district institute of education and training वो डेवलप किए जाएँगे as a vibrant institute for the excellence for this purpose. Teacher को ट्रेनिंग प्रोवाइड करने के लिए एज अ वाइब्रेंट इंस्टीट्यूट किसको तैयार किया जाएगा? District institute of education and training को तैयार किया जाएगा, राइट। ओके, तो ये सब, अ, प्लानिंग है, बराबर ना, अ, इंक्लूसिव डेवलपमेंट के लिए, बराबर। ओके ओके, उसके अलावा जो चिल्ड्रन, जो एडल्सेंट्स वो पढ़ नहीं सकते, बराबर ना, राइट, उनके पास सफिशिएंट, अ, पैसा नहीं है, लेकिन फिर भी उनको अगर कोई नॉलेज एक्वायर करना है तो, और फॉर एग्जांपल वो रिमोट एरिया के अंदर रहते हैं जहाँ के, जहाँ पे उनके आसपास कोई लाइब्रेरी नहीं है, तो उनके लिए नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी भी तैयार की गई है भारत के द्वारा, बराबर ना, for the children and adolescents के लिए, ताकि वो ऑनलाइन एक्सेस कर पाए बहुत सारे इंफॉर्मेटिव बुक्स का। कौन कौन से सब्जेक्ट के लिए? जियोग्राफी, लैंग्वेज, जेनर्स, बराबर ना, ये सभी अलग-अलग, अ, सब्जेक्ट के ऊपर इंफॉर्मेटिव बुक्स मिल पाएगी आपको इस नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी के ऊपर, बराबर ना। तो ये सब काम किया है भारत के द्वारा, राइट। इंक्लूसिव डेवलपमेंट के ऊपर हमने सबसे पहले एग्रीकल्चर के ऊपर फोकस किया, फिशिंग सेक्टर, कोऑपरेटिव संस्था, अ, हेल्थ, स्किल और एजुकेशन, राइट, और अभी यह डिजिटल लाइब्रेरी, बराबर ना। ओके, तो आई थिंक आपको ये, अ, पहला पॉइंट अच्छे समझ में आया होगा, ठीक है। हमारी सेकंड प्रायोरिटी है रीचिंग द लास्ट माइल, और ये लास्ट माइल तक पहुँचने के लिए हमारी गवर्नमेंट ने बहुत पहले से स्टेप्स लेने चालू किए हैं। उसमें से कुछ स्टेप्स के बारे में बात करें तो ministry of tribal affairs and the department of development of north eastern region, ये ऑलरेडी वाजपेयी गवर्नमेंट के द्वारा उनके टाइम पे बनाए गए थे, और पीएम मोदी जी ने फर्दर लास्ट माइल के ऊपर फोकस करने के लिए AYUSH ministry, fishery sector, animal and husbandry and dairy sector, skill development ministry, Jal Shakti ministry and cooperation ministry तैयार की, राइट। तो ऑलरेडी हम बहुत सालों पहले से लास्ट माइल के ऊपर काम कर रहे हैं, बराबर ना। लास्ट माइल मतलब जो लीस्ट डेवलप एरिया है हमारे भारत का, उसके ऊपर फोकस कर रहे हैं, ओके।
ओके, अगर मैं लास्ट माइल तक पहुँचने के लिए जो सरकार ने जो इनिशिएटिव्स लिए उसके बारे में बात करूँ तो aspirational district and block programme. Okay, aspirational district programme actually Modi government के द्वारा 2018 के अंदर लॉन्च किया गया था टू ट्रांसफॉर्म तो 112 most under developed district across the country. जो 112 मोस्ट अंडर डेवलप्ड डिस्ट्रिक्ट है भारत के अंदर, उसको ट्रांसफॉर्म करने के लिए एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम लॉन्च किया गया था मोदी गवर्नमेंट के द्वारा 2018 के अंदर। और ये 112 डिस्ट्रिक्ट फाइंड किसने की? नीति आयोग के द्वारा, बराबर ना, राइट। तो ये 112 डिस्ट्रिक्ट में से 95% डिस्ट्रिक्ट ने अपना टारगेट अचीव कर लिया है। वो अपने अपने पर्टिकुलर स्टेट का जो एवरेज, अ, जो उनकी वैल्यू है उससे अब ऊपर आ चुके हैं, राइट। लेकिन उसमें से बहुत सारे ब्लॉक डिस्ट्रिक्ट के अंदर ब्लॉक होते हैं, बहुत सारे ब्लॉक अभी भी अंडर डेवलप रह गए हैं। तो उन ब्लॉक को डेवलप करने के लिए, उनके ऊपर फोकस करने के लिए अभी last year aspiration block programme launch किया गया, जहाँ पे ये एस्पिरेशन डिस्ट्रिक्ट के अंदर अभी भी जो ब्लॉक अभी बैकवर्ड कंडीशन में है उनके ऊपर फोकस किया जाएगा, बराबर ना, एस्पिरेशन ब्लॉक प्रोग्राम के अंदर। आपको जस्ट ये दो योजना के बारे में पता होना चाहिए, बराबर। ओके ओके, उसके अलावा प्रधानमंत्री particularly vulnerable tribal group development mission, ये भी लॉन्च किया गया है। अभी ये पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप मतलब क्या कि जो ट्राइबल पीपल्स होते हैं जिनको बहुत सारी फैसिलिटीज़ नहीं मिलती है, तो उनके डेवलपमेंट के लिए उनको बेसिक फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करने के लिए like safe housing, clean drinking water, sanitation, improved access to the education, health and nutrition, road and telecom connectivity, sustainable livelihood opportunities, तो ये सब चीज़ें उनको प्रोवाइड करने के लिए पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप्स को ये मिशन लॉन्च किया गया है। कितना पैसा एलोकेट किया गया उसके पीछे? 15,000 करोड़ रुपया एलोकेट किया गया है। कितने साल के लिए? 3 साल के लिए, बराबर ना, राइट। तो कौन से मिशन के अंडर में? तो development action plan for the scheduled tribes, S T category के डेवलपमेंट के अंडर में 15,000 करोड़ रुपया एलोकेट किया गया है ये ट्राइबल ग्रुप के पीपल को डेवलप करने के लिए, बराबर ना, for this purpose, okay right. उसके अलावा Eklavya model for the residential school, ये Eklavya model for the residential school आपने इस प्रोग्राम के बारे में सुना होगा। ये प्रोग्राम एक्चुअली लॉन्च किया गया था 1997-1998 के अंदर, जहाँ पे क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड किया जा रहा है एस टी चिल्ड्रन को, शेड्यूल ट्राइब चिल्ड्रन को, in remote areas to enable them to avail of the opportunities in the high and professional education courses and get employment in the various sectors, बराबर ना। तो जो एस टी कैटेगरी के जो स्टूडेंट्स हैं जो रिमोट एरिया के अंदर रहते हैं उनको हाई एंड प्रोफेशनल एजुकेशन अच्छी तरीके से मिल सके, इसके लिए वहाँ पे Eklavya model residential school establish की गई है, राइट।
2022 से ऐसा डिसाइड किया गया है कि ऐसे हर एक ब्लॉक में ये एक एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल होनी चाहिए कि जहाँ पे 50% से ज़्यादा एसटी पॉपुलेशन रहती हो और एटलीस्ट 20,000 ट्राइबल पर्सन रहते हो, तो वहाँ पे हर एक ब्लॉक के अंदर एक एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल होनी चाहिए, बराबर ना, राइट। तो ये एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल के अंदर इस साल के बजट के अंदर क्या अनाउंस किया गया है कि नेक्स्ट आने वाले 3 साल के अंदर गवर्नमेंट ने प्लान किया है 38,000 टीचर को रिक्रूट करना और सपोर्ट स्टाफ को रिक्रूट करना। कितने एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल के लिए? 740, बराबर ना, राइट। और ये 740 ये स्कूल है वो कितने स्टूडेंट्स को सर्व कर रही है? 3.5 लाख ट्राइबल स्टूडेंट्स को सर्व कर रही है। ओके फ्रेंड्स, आई थिंक समझ में आया होगा ये। और लास्ट माइल कैटेगरी के अंदर लास्ट स्कीम है जो इम्पोर्टेंट है, housing for all. The outlay of the Pradhan Mantri Awas Yojana, अभी हमने देखा कि ये योजना का मेन एम है कि हर, हर एक लोगों को घर मिल जाए रहने के लिए, बराबर ना। ये प्रधानमंत्री आवास योजना के अंदर में इस साल कितना पैसा अलोकेट किया गया है? 79,000 करोड़ के आसपास अलोकेट किया गया है, बराबर ना, राइट। तो यही एक बड़ी उपलब्धि है कि हमने लोगों को घर बनाने के लिए, लोगों को घर, अ, घर वाले करने के लिए इतना ज़्यादा पैसा अलोकेट किया है, राइट, ओके। उसके अलावा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एक नई स्कीम है भारत श्री, बराबर ना, Bharat shared repository of the inscriptions. जो इंस्क्रिप्शन है उसकी रिपोजिटरी तैयार करने के लिए एक म्यूजियम जैसा बनाया जाएगा, right, with the digitisation of the 1 lakh ancient inscription in the first stage, बराबर ना। पहले स्टेज में कितने इंस्क्रिप्शन को, अ, डिजिटाइज किया जाएगा? 1 लाख, राइट। मतलब एक रिपोजिटरी तैयार करने की बात है। आपको जस्ट भारत श्री का फुल फॉर्म पता होना चाहिए, Bharat shared repository of inscriptions, बराबर ना, राइट। तो इंस्क्रिप्शन की रिपोजिटरी तैयार की जाएगी, एक म्यूजियम जैसा तैयार किया जाएगा जहाँ पे डिजिटाइज किया जाएगा 1 लाख एंशिएंट इंस्क्रिप्शन को पहले स्टेज के अंदर, बराबर ना, ओके। ओके, बजट की next priority friends, infrastructure and investment, right. और इस साल के बजट के अंदर सरकार ने कैपिटल एक्सपेंडिचर के ऊपर कुछ ज़्यादा ही फोकस किया है। कैपिटल एक्सपेंडिचर मतलब एक ऐसा खर्चा कि जो फ्यूचर में इनकम जनरेट करके देने वाला है, राइट। तो जितना हम कैपिटल एक्सपेंडिचर ज़्यादा करेंगे वो हमको फ्यूचर में रेवेन्यू करके देगा, राइट। तो मतलब किसी भी देश के बजट के अंदर अगर उसका ज़्यादा मात्रा में खर्चा कैपिटल एक्सपेंडिचर ज़्यादा है तो उसका बजट सही है कि भाई कभी ना कभी तो वो इनकम जनरेट करके देने वाला है। तो सरकार ने भी इस साल इसी के ऊपर फोकस किया है। आप यहाँ पे ट्रेंड देख सकते हो कि 2020-21 के अंदर कैपिटल एक्सपेंडिचर हमारा कितना था, मात्र 4.1 लाख करोड़।
2021-22 के अंदर कितना था? 5.9 लाख करोड़। 2022-23 के अंदर कितना था? 7.3 लाख करोड़। और अभी 2023-24 के अंदर कितना करने वाले हैं? 10 लाख करोड़, राइट। तो ओवर द ईयर्स हम कैपिटल एक्सपेंडिचर के ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। और ये जो ग्रीन बॉक्स के अंदर आपको दिख रहा है वो क्या है कि कैपिटल एक्सपेंडिचर तो 4.1 लाख करोड़ है, लेकिन ये है इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर। ओके, और अभी ये ग्रीन बॉक्स के अंदर क्या है, तो ये है कैपिटल एक्सपेंडिचर 4.1 लाख करोड़ है वो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, लेकिन ये 2.3 लाख करोड़ है ना, वो क्या है, वो ग्रांट दी है सरकार ने। और ग्रांट में जो सरकार खर्च करती है ग्रांट देने में, या तो स्टेट गवर्नमेंट को या तो किसी लीस्ट डेवलप कंट्री को, वो सरकार कौन से खर्चे में गिनती है? रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर। हमने आगे डिस्कस किया था ना कि सरकार ग्रांट के माध्यम से जो पैसा देती है, सरकार किसी को ग्रांट देती है, वो खर्चा सरकार का कौन से एक्सपेंडिचर में आता है? रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर। लेकिन मैंने आपको पढ़ाया था कि भाई कैपिटल एक्सपेंडिचर के अंदर ऐसा खर्चा कि जो फ्यूचर में इनकम जनरेट करके देने वाला है वो कैपिटल एक्सपेंडिचर में आता है, राइट। लेकिन इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है? इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर कि कैपिटल एक्सपेंडिचर तो है ही, प्लस सरकार ने जो ग्रांट के माध्यम से जो खर्चा किया है, किसी को ग्रांट दी है, या तो स्टेट गवर्नमेंट को या तो फिर कोई लीस्ट डेवलप कंट्री को। अभी सरकार ऐसा यहाँ पे ऐसा बोल रही है ये कि जी ये जो हमने ग्रांट प्रोवाइड की है वो भी एक एसेट के ऊपर ही की है, वो कभी ना कभी हमको इनकम जनरेट करके देगी ही, बराबर ना। इसके लिए यहाँ पे सरकार अपना परफॉर्मेंस अच्छा बताने के लिए कैपिटल एक्सपेंडिचर के ऊपर फोकस मत करो। किसके ऊपर फोकस करने को बोल रही है? इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर, कि हमारा खर्चा जो कैपिटल एक्सपेंडिचर के ऊपर है हमारा, फॉर एग्जांपल इस साल हम 10 लाख करोड़ करने वाले हैं, लेकिन हम असली में कितना करने वाले हैं? फॉर एग्जांपल 13 लाख करोड़। क्यों? क्योंकि हम 3 लाख करोड़ की ग्रांट देने वाले हैं। समझ में आया कि नहीं फ्रेंड्स? बराबर ना, राइट, ओके। तो ये जो 4.1 लाख करोड़ है, बराबर ना, वो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, और ये 2.3 लाख करोड़ है ना, उस टाइम पे सरकार ने ग्रांट प्रोवाइड की थी, बराबर ना। तो ये वैसे तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में आता है, लेकिन सरकार क्या बोलती है कि हमको इसको कैपिटल एक्सपेंडिचर में गिनना चाहिए, राइट। तो अगर हम कैपिटल एक्सपेंडिचर में ग्रांट को ऐड करें तो हमारा इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर कितना हो गया? 6.4 लाख करोड़। ये कब की बात है? 2020-21 के अंदर। यहाँ पे कैपिटल एक्सपेंडिचर 5.9 लाख करोड़ था, लेकिन सरकार ने उस टाइम पे ग्रांट 2.4 लाख करोड़ की प्रोवाइड की थी, तो इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर कितना हो गया? 8.1, 8.4 लाख करोड़। और उसी तरीके से इस साल के बजट के अंदर 10 लाख करोड़ का कैपिटल एक्सपेंडिचर का करने, टारगेट है, और उसके ऊपर ग्रांट कितनी प्रोवाइड करने का टारगेट है? 3.7 लाख करोड़। तो अल्टीमेटली इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर कितना होगा? 13.7 लाख करोड़। तो अगर कोई देश कैपिटल एक्सपेंडिचर ज़्यादा करता है मतलब वो डेवलपमेंट के ऊपर फोकस कर रहा है, ऐसा माना जाता है। इसके लिए यहाँ पे सरकार अपनी परफॉर्मेंस को बेटर बताने के लिए कैपिटल एक्सपेंडिचर को नहीं, इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर के ऊपर ज़्यादा फोकस करवाती है, राइट फ्रेंड्स। ओके, यहाँ पे मैंने लिखा है कि भाई इस साल का कैपिटल एक्सपेंडिचर हमारा कितना है, 10 लाख करोड़ रुपया, जो 3.3% ऑफ जीडीपी है। जीडीपी का कितना परसेंट है? 3.3% ऑफ जीडीपी, बराबर ना। और इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर हमारा कितना इस, इस बार का टारगेट है 13.7 लाख करोड़, बराबर ना, जो कितना परसेंट ऑफ जीडीपी है, 4.5% ऑफ जीडीपी है, बराबर ना, राइट, ओके। उसके अलावा जो स्टेट गवर्नमेंट को सपोर्ट करने वाली है केंद्र, अ, केंद्र सरकार, बराबर ना, फॉर द कैपिटल इंफ्रास्ट्रक्चर, वो कितना करने वाली है, इस साल का कितना बजट दिया गया है कि टोटल 1.3 लाख करोड़ का बजट दिया गया है कि भाई सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट को प्रोवाइड करेगी कैपिटल इन्वेस्टमेंट करने के लिए, बराबर ना, कैपिटल इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने के लिए, बराबर ना। कितना पैसा, 1.3 लाख करोड़ रुपीस, बराबर ना, ये आपको ध्यान में रखना है, राइट, ओके। और इस साल के बजट के अंदर सरकार ने अनुरोध किया है प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर कि जितने भी, फॉर एग्जांपल कोई रेलवे बनाना है, रेलवे लाइन बनानी है, कोई रोड बनाना है, कोई अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना है, तो सरकार ने यहाँ पे ट्रिपल पी मॉडल को ज़्यादा फोकस किया है, बराबर ना, राइट। railways की अगर बात करें तो railways received a total outlay of 2.40 lakh crore, अब तक का हाईएस्ट अमाउंट मिला है 2014 के बाद, बराबर ना, 2.40 लाख करोड़ रेलवे, रेलवे मिनिस्ट्री को, बराबर ना, राइट। लॉजिस्टिक्स के अंदर क्या करने वाले हैं, तो the government has also identified the 100 critical transport infrastructure projects for the last and first mile connectivity for the ports, coal, steel, fertiliser and food grain sectors, बराबर ना। तो यहाँ पे ट्रांसपोर्ट को एफिशिएंट बनाने के लिए सरकार ने 100 क्रिटिकल ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट को आइडेंटिफाई किया है। सरकार इसके ऊपर काम करेगी ताकि हमारा ट्रांसपोर्ट का के ऊपर जो खर्चा होता है, बराबर ना, वो ऑप्टिमाइज कर सके हम, बराबर ना। और इसके लिए सरकार ने 75,000 करोड़ रुपीस को अलोकेट किया गया है, बराबर ना, ट्रांसपोर्ट सेक्टर को एफिशिएंट बनाने के लिए, बराबर ना, राइट। और उसमें से 15,000 करोड़ कहाँ से आएगा, प्राइवेट सोर्सेज से आएगा, बराबर ना। सरकार कितना खर्चा करेगी, 60,000 करोड़, बराबर ना, ओके। इसके अलावा सरकार ने इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर एक और इनिशिएटिव लेने की बात की है। सरकार एक फंड एस्टेब्लिश करेगी, उसका नाम है अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड, जिसको बोलते हैं UIDF, बराबर ना। तो अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड को हैंडल कौन करेगा, तो हैंडल करेगा नेशनल हाउसिंग बैंक NHB, बराबर ना। नेशनल हाउसिंग बैंक उसको हैंडल करेगी, इसको इम्प्लीमेंट करेगी, किसको, अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड को, बराबर ना। तो यहाँ से जो पैसा है वो कहाँ पे दिया जाएगा, तो सिविक बॉडी को दिया जाएगा, मतलब म्यूनसिपल, म्यूनसिपलिटी कॉरपोरेशन को दिया जाएगा, ताकि वो अपने एरिया को डेवलप कर सके, बराबर ना, राइट।
और गवर्नमेंट ने एक्सपेक्ट किया है कि ये अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड के अंदर कितना पैसा मोबिलाइज किया जाएगा, 100 बिलियन इंडियन रुपीज़ को मोबिलाइज किया जाएगा। और इसको कौन हैंडल करेगा? नेशनल हाउसिंग बैंक हैंडल करेगी। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस साल के बजट के अंदर नया अनाउंसमेंट है, बराबर ना, राइट। तो यहाँ पे ये फंड में से पैसा म्यूनसिपालिटी बॉडी को दिया जाएगा जो अपने एरिया को डेवलप करना चाहती है, बराबर ना। और इस फंड को इम्प्लीमेंट कौन कर रहा है? नेशनल हाउसिंग बैंक, बराबर ना, राइट। अर्बन सैनिटेशन की बात करें तो all the cities and towns will be enable for the 100% mechanical desludging of space, uh, septic tanks and sewers to transition from the man hole to the machine hole mode, बराबर ना। तो जो अर्बन एरिया के अंदर फॉर एग्जांपल जो गटर वगैरह साफ करने के लिए जो, अ, मैन्युअली लोग उतरते हैं और उनकी जान को खतरा होता है, उसकी जगह पे मशीन्स का यूज़ करने के लिए उनको इंकरेज किया जाएगा, बराबर ना। तो ट्रांसफॉर्म करना है मैन होल से मशीन होल तक, बराबर ना। इसके लिए सिटीज़ और टाउन्स को इंकरेज किया जाएगा, बराबर ना, उनको फंडिंग सपोर्ट भी प्रोवाइड किया जाएगा, राइट। ओके, तो हमारी थर्ड प्रायोरिटी के अंदर गवर्नमेंट ने किसके ऊपर फोकस किया है? तो पहले तो फोकस किया कैपिटल एक्सपेंडिचर के ऊपर 10 लाख करोड़, बराबर ना। उसके अलावा अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड तैयार किया है, बराबर ना। अगर टायर 2 और टायर 3 सिटीज़ के अंदर कोई इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना है कोई म्यूनसिपैलिटी कॉरपोरेशन को, बराबर ना, तो उसको यहाँ पे, अ, इस फंड में से पैसा दिया जाएगा, बराबर ना। उसके अलावा स्टेट गवर्नमेंट्स को कितना पैसा देने की बात है? 1.3 लाख करोड़ रुपीस, बराबर, इस साल के अंदर, राइट। ओके, तो आई थिंक आपको समझ में आया होगा। हमारी नेक्स्ट प्रायोरिटी है बजट की अनलेशिंग द पोटेंशियल। जो पोटेंशियल है देश के पास उसको उजागर करना है, बराबर ना। तो उसमें सबसे पहले मिशन कर्मयोगी लॉन्च किया गया है, पुराना मिशन है, बराबर, 2020 के अंदर लॉन्च किया गया था। मिशन कर्मयोगी के अंदर जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग करने का टारगेट है, बराबर ना, कि उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाती है मिशन कर्मयोगी अंदर, के अंदर, बराबर, ताकि वो एफिशिएंट मैनर में, अ, सर्विस प्रोवाइड कर सके सिटीजन्स को, बराबर ना। तो ये मिशन कर्मयोगी के अंदर गवर्नमेंट ने अभी लॉन्च किया है एक इंटीग्रेटेड ऑनलाइन ट्रेनिंग प्लेटफॉर्म, उसका नाम क्या है? I got Karmayogi, right, to provide the continuous learning opportunities for the lakhs of government employees to upgrade their skills. तो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को अगर उनको ऑनलाइन, अ, चीज़ें सीखनी है, अपनी स्किल्स को अपग्रेड करना है, इसके लिए गवर्नमेंट के द्वारा एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है आई गॉट कर्मयोगी, बराबर ना। तो एक ये इनिशिएटिव है गवर्नमेंट का, बराबर ना, अ, कि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ का जो पोटेंशियल है उसको बाहर लाने के लिए, बराबर ना। ओके, उसके अलावा गवर्नमेंट ने एक जन विश्वास बिल को इंट्रोड्यूस किया है और ये बिल के अंदर में गवर्नमेंट ने 42 सेंट्रल एक्ट को मॉडिफाई करने का प्लान बनाया है। अभी ये जन विश्वास बिल क्या है? तो जन विश्वास बिल है ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस को प्रमोट करने के लिए। अभी जन विश्वास बिल के माध्यम से गवर्नमेंट क्या करना चाहती है, तो total 183 offences across the 42 legislations, बराबर ना, उसको डीक्रिमिनलाइज करना चाहती है। अभी जो क्रिमिनलाइज ऑफेंस होता है ना उसके अंदर जेल की सज़ा होती है, राइट। तो अगर इस ऑफेंस को अगर हम डीक्रिमिनलाइज कर ले तो उसमें जेल की सज़ा नहीं होती, जस्ट पेनल्टी भरना होता है। तो सरकार ने 183 ऑफेंसेस को डीक्रिमिनलाइज करने का प्लान बनाया है ये जन विश्वास बिल को इंट्रोड्यूस करके, बराबर ना, ताकि छोटी मोटी चीज़ों के ऊपर जेल ना हो, जस्ट पेनल्टी भर के वो लोग, अ, छूट सके, बराबर ना। तो ये सिटीजन्स के लिए और बिजनेसमैन के लिए ease of doing business, uh, ease of living को प्रमोट करता है, राइट, ओके। उसके अलावा अनलेसिंग द पोटेंशियल के अंदर सरकार ने centre of excellence for artificial intelligence को बढ़ाने की बात की है। देखो, already 3 centre of excellence for artificial intelligence will be set up by the government in top educational institutes for realising the vision of the make artificial intelligence in India and make artificial intelligence work for the India. तो देखो, मेक इन इंडिया तो चल ही रहा है, लेकिन अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को भी हमको इंडिया के अंदर बनाना है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी हम इंडिया के लिए काम करें, ऐसा हमको काम करना है, बराबर ना। इसके लिए गवर्नमेंट ने इस साल के बजट के अंदर 3 centre of excellence for artificial intelligence बनाने की बात की है, बराबर ना, राइट। उसका, उस, उसके अलावा national data governance policy, national data governance policy will be brought out to unleash the innovation and research by the startups and academia. This will be enable the access to anonymize the data. अभी देखो, फॉर एग्जांपल कोई स्टार्टअप है या तो फिर कोई एकेडमिया है, अगर कोई उसको इनोवेशन करना है तो उसके लिए डेटा की रिक्वायरमेंट होती है, और जो पास्ट एक्सपीरियंस है उसकी रिक्वायरमेंट होती है। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल, अ, किसी ने रिसर्च किया है, कोई, अ, इन्वेंशन किया है, तो वो अपने डेटा को शेयर कर सकता है ताकि उसके ऊपर से कोई नया इनोवेशन क्रिएट हो सके, बराबर ना। तो इसके लिए सरकार ने एक पॉलिसी बनाने की बात की है कि नेशनल डेटा गवर्नेंस पॉलिसी, ताकि ये इनोवेशन को हम सपोर्ट कर सके, रिसर्च को हम सपोर्ट कर सके, बराबर ना, राइट, ओके। उसके अलावा simplification of the KYC process. अभी केवाईसी के अंदर क्या है कि सभी के लिए एक ही रूल्स है। अगर आपको केवाईसी करवाना है तो आपको बैंक पे जाके अपना आइडेंटिफिकेशन देना पड़ेगा, अ, अपना आईडी प्रूफ वगैरह सबमिट करने पड़ेंगे, बराबर ना। तो अभी हम कौन सा अप्रोच, अ, केवाईसी के लिए लगा रहे हैं, one size, one size fits all approach, बराबर ना, वन साइज फिट्स ऑल अप्रोच। लेकिन सरकार ने इस साल के बजट में क्या प्रपोज किया है कि हम केवाईसी के लिए रिस्क बेस्ड अप्रोच अपनाएंगे, कि उसमें फॉर एग्जांपल, अ, लोगों के क्रेडिट स्कोर देखे जाएंगे कि उनके अगर पास्ट हिस्ट्री सही है तो उनको केवाईसी के अंदर थोड़ी सी रिलैक्सेशन दी जाएगी, बराबर ना। ऑनलाइन बैठे बैठे भी कर सकते हो, बैंक पे आके, आके उनको वेरीफाई करने की ज़रूरत नहीं है वैसा, बराबर ना। तो अगर उनकी पास्ट हिस्ट्री सही है तो अगर उन्होंने ई के वाई सी किया है तो उनको बैंक में आने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर उनकी पास्ट हिस्ट्री सही नहीं है, उनके नाम पे कोई एन पी ए बोल रहा है, या तो फिर उन्होंने कोई सही तरीके से लोन का रीपेमेंट नहीं किया है, उनका सिबिल स्कोर सही नहीं है, तो फिर उनको के वाई सी करवाना पड़ेगा बैंक में आके, बराबर ना। तो अभी रिस्क बेस्ड के वाई सी होगा ऐसा सरकार बोल रहा है, जस्ट प्रपोज किया है, बराबर ना, राइट, ओके। उसके अलावा आइडेंटिटी और एड्रेस अपडेट करने के लिए, बराबर ना, एक वन स्टॉप सॉल्यूशन लाने के लिए बात चल रही है, बराबर ना, कि जो डिजी लॉकर है वहाँ से आप आइडेंटिटी, कोई भी आईडी प्रूफ के अंदर आपको अपडेट करना है या तो फिर कोई एड्रेस अपडेट करना है तो आप डिजी लॉकर के माध्यम से कर सको, बराबर ना, ऐसा सरकार का प्लानिंग है, बराबर ना, इस साल का। उसके अलावा unified filing process, to overcome the separate submission of the same information to the different government agency, a system of the unified filing process was planned to be set up. Such filing of the information or written in the simplified forms on a common portal will be shared with the other agencies as per the filer's choice. बराबर ना। देखो यूनिफाइड फाइलिंग प्रोसेस के अंदर क्या होने वाला है कि फॉर एग्जांपल, अ, एक डेटा जो मुझे पान कार्ड की, फॉर एग्जांपल एक डेटा जो मुझे इनकम टैक्स के ऑफिस में देना है, एक टेक-, एक डेटा जो मुझे जीएसटी ऑफिस में देना है, बराबर ना, अगर उसमें कुछ डेटा सेम है, राइट, तो उसको बार-बार मुझे अलग-अलग ऑफिस में अलग-अलग देना पड़ता है। इसकी जगह पे अभी यूनिफाइड फाइलिंग प्रोसेस में क्या होगा, अगर आपने एक डेटा कोई जगह पे एक पोर्टल पे, अ, फिल किया, बराबर ना, अगर वही डेटा कोई दूसरे पोर्टल पे दूसरी साइट के ऊपर रिक्वायरमेंट है तो वही पोर्टल से चला जाएगा, जस्ट सिंपल। आपको बार-बार उसके अलग-अलग एजेंसी के फॉर्म अलग-अलग फिल करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, राइट, ओके। उसके अलावा रिजल्ट बेस्ड फाइनेंसिंग, तो पहले क्या होता था, मतलब अभी तक क्या होता है कि सरकार अलग-अलग योजना के पीछे पैसा अलोकेट कर देती है कि फॉर एग्जांपल इस साल प्रधानमंत्री आवास योजना के अंदर 79,000 करोड़ रुपीस अलोकेट किए गए हैं, मनरेगा के अंदर 60,000 करोड़ अलोकेट किए गए हैं, बराबर ना। ओके, तो स्कीम के पीछे अलोकेशन कर दिया, लेकिन अभी से सरकार का प्लानिंग क्या होगा कि धीरे-धीरे कि भाई स्कीम कोई इम्प्लीमेंट की जा रही है, वो स्कीम का आउटकम कैसा निकल रहा है, उसका रिजल्ट कैसा निकल रहा है, उसके बाद उसके पीछे कोई फर्दर अलोकेशन किया जाएगा, उसके रिजल्ट के ओरिएंटेड उसके पीछे अलोकेशन किया जाएगा, उसको बोलते हैं रिज-, रिजल्ट बेस्ड फाइनेंसिंग किया जाएगा, बराबर ना, राइट। तो सब इस अभी सरकार का ऐसा अप्रोच रहेगा, राइट। उसके अलावा ई कोर्ट्स की बात करें तो for efficient administration of the justice phase 3 of the e courts project will be launch with an outlay of 7,000 crore. तो इस साल के बजट के अंदर ई कोर्ट्स का फेज 3 लॉन्च किया गया है, कितना पैसा अलोकेट किया गया है, 7,000 करोड़, बराबर ना। ई कोर्ट्स के अंदर प्रोसीडिंग्स ऑनलाइन हो सके ऐसी फैसिलिटी क्रिएट की जाती है, बराबर ना, राइट।
ओके, उसके अलावा फिनटेक सर्विसेज के अंदर एंटाइटी डिजी लॉकर एस्टेब्लिश करने की बात चल रही है। To enable the more fintech innovative services, the scope of the documents available in the DigiLocker for the individuals will be expanded. तो अभी तक जो डिजी लॉकर की सर्विसेज है उसके अंदर एक इंडिविजुअल पर्सन ही अपने डॉक्यूमेंट्स को सेव कर सकता है, लेकिन अभी एंटाइटी डिजी लॉकर भी एस्टेब्लिश की जाएगी, बराबर ना। उसके अंदर क्या किया जाएगा कि फॉर एग्जांपल कोई एमएसएमई संस्था, कोई लार्ज बिजनेस या तो फिर कोई चैरिटेबल ट्रस्ट अपने डॉक्यूमेंट्स को ये डिजी लॉकर के अंदर स्टोर कर सकती है। अभी तक डिजी लॉकर के अंदर क्या-क्या डॉक्यूमेंट स्टोर हो सकते हैं एक इंडिविजुअल पर्सन के, लेकिन अभी बिजनेस यूनिट्स के भी, अ, डॉक्यूमेंट स्टोर हो सके ऐसा एक डिजी लॉकर बनाया जाएगा, उसको बोलते हैं एंटाइटी डिजी लॉकर, बराबर ना, राइट, ओके ओके। उसके अलावा लैब ग्रोन डायमंड्स के ऊपर काम किया जाएगा। लैब ग्रोन डायमंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बराबर ना, उसके बारे में बात करते हैं। ओके, लैब ग्रोन डायमंड्स की बात करें तो India is a global leader in cutting and polishing the natural diamonds, contributing about the 3/4 of the global turnover by value. कि डायमंड के कटिंग और पॉलिशिंग के अंदर जो नेचुरल डायमंड होता है वो इंडिया ग्लोबल लीडर है। दुनिया के अंदर इस सेक्टर से जितना भी पैसा जनरेट होता है उसमें से 3/4 कंट्रीब्यूशन इंडिया का है, right. With the depletion in the deposit of the natural diamond, natural diamond की अभी संख्या कम हो गई है, the industry is moving towards the lab grown diamonds. To use this opportunity, the budget propose to nullify the basic custom duty on seeds used in the manufacturing of the lab grown diamonds from the current 5%. तो ये जो लैब ग्रोन डायमंड अगर जो हमको आर्टिफिशियल डायमंड्स घर पे बनाने हैं तो उसके लिए जो सीड है वो हम अभी इंपोर्ट करवाते हैं और उसके ऊपर बेसिक कस्टम ड्यूटी अभी तक कितनी लगती थी, 5%। लेकिन अभी ब-, इस साल के बजट के अंदर क्या प्रपोज किया गया है कि अभी ये जो लैब ग्रोन डायमंड के लिए जो सीड की रिक्वायरमेंट है जो हम इंपोर्ट करवाते हैं उसके ऊपर कोई भी बेसिक कस्टम ड्यूटी नहीं लगेगी, बराबर ना। तो लैब ग्रोन डायमंड्स के प्रोडक्शन को यहाँ पे इंकरेज किया गया है। और उसके अलावा अगर कोई ये जो सीड्स हम इंपोर्ट करवाते हैं, अगर ये सीड के ऊपर कोई संस्था रिसर्च करेगी, बराबर ना, तो उसको फाइनेंशियल सपोर्ट भी प्रोवाइड किया जाएगा सरकार की तरफ से, बराबर ना, राइट, ओके। तो हमारे ये फोर्थ प्रायोरिटी के अंदर अनलेशिंग द पोटेंशियल के अंदर हमने क्या-क्या स्टेप्स इस बार सोचे हैं इसके बारे में बात करते हैं। एक तो मिशन कर्मयोगी के ऊपर आई गॉट कर्मयोगी लॉन्च किया गया है। उसके अलावा जन विश्वास बिल लॉन्च किया गया है। जन विश्वास बिल के अंदर क्या किया गया था कि भाई 183 ऑफेंसेस को डिक्रिमिनलाइज करने की बात चल रही है, बराबर ना, राइट, ओके। उसके अलावा centre for excellence for the artificial intelligence बनाया जाएगा, बराबर ना। नेशनल डेटा गवर्नेंस पॉलिसी तैयार की जाएगी, केवाईसी प्रोसेस को सिंप्लीफाई बनाया जाएगा, बराबर। तो ये सब ये है कि हमारे पोटेंशियल को बाहर निकालना, बराबर ना, ओके। उसके अलावा one stop solution for the identity और एड्रेस अपडेटिंग, यूनिफाइड फाइलिंग प्रोसेस लॉन्च की जाएगी, बराबर ना। ओके, उसके अलावा रिजल्ट बेस्ड फाइनेंसिंग की जाएगी, बराबर ना, ताकि सब लो-, अभी, अभी रिजल्ट बेस्ड रिजल्ट बेस्ड फाइनेंसिंग का इम्पोर्टेंस क्यों है, क्योंकि अगर आपको ज़्यादा फाइनेंसिंग चाहिए, बराबर ना, तो आपको रिजल्ट भी देना पड़ेगा, बराबर ना। इसके लिए एफिशिएंसी भी बढ़ती है और अलोकेशन भी बढ़ता है, बराबर ना। और ई कोर्ट्स ज़्यादा एस्टेब्लिश की जाएगी, उसके लिए कितना पैसा अलोकेट किया गया है, सेवन थाउजेंड करोड़ रुपीज़, बराबर ना। ओके, एंटायरिटी डिजी लॉकर एस्टेब्लिश किया जाएगा, बराबर ना। और लैब ग्रोन डायमंड्स के ऊपर फोकस किया गया है इस साल के बजट के अंदर, बराबर ना। ओके, तो आई थिंक आपको इस फोर्थ प्रायोरिटी के अंदर अच्छे समझ में आया होगा। बजट की नेक्स्ट प्रायोरिटी है ग्रीन ग्रोथ, उसके बारे में बात करते हैं। रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर फोकस किया है, तो रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर हमारे बहुत सारे, अ, एक्चुअली गोल्स हैं। हमारे जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने एक विज़न सेट किया है लाइफ का। लाइफ का फुल फॉर्म क्या है, लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, बराबर ना। तो ये जो सी ओ पी ट्वेंटी सेवन की जो मीटिंग हुई थी वहाँ पे पीएम मोदी जी का एक विज़न उन्होंने अनाउंस किया था कि भाई 2030 तक भारत का हर एक सिटीज़न लाइफ के लिए जिएगा। लाइफ का फुल फॉर्म है लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग जिएगा, बराबर ना। ओके, उसके अलावा India is moving forward for the Panchamrit. Panchamrit PM Modi ji ने कब अनाउंस किया गया था, सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स के अंदर, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 के अंदर, बराबर ना, जो ग्लासगो यूके के अंदर हुआ था। और भारत का नेट जीरो कार्बन एमिशन का टारगेट कब तक है, 2070 तक, बराबर ना। तो भारत इसके ये दिशा में काम कर रहा है एक्चुअली, बराबर ना। ओके, और ग्रीन ग्रोथ, ओके, और रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के अंदर हमने क्या-क्या काम किए हैं और क्या-क्या काम करने का प्लान है उसके बारे में बात करते हैं। तो ग्रीन हाइड्रोजन मिशन अभी रिसेंटली लॉन्च किया गया जनवरी 2023 के अंदर, बराबर ना। तो ये ग्रीन हाइड्रोजन मिशन का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है कि देखो, आप सबको पता है कि अभी हमारा मेन मिशन है कि जो पेट्रोल के अंदर इथेनॉल को मिक्स करना, पेट्रोल के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में इथेनॉल को मिक्स किया जाए ताकि वो कार्बन एमिशन भी कम करेगा और एफिशिएंसी भी बढ़ाएगा। और इथेनॉल के प्रोडक्शन के लिए क्या चाहिए होता है, हाइड्रोजन। तो ये हाइड्रोजन अगर हम रिन्यूएबल एनर्जी के माध्यम से प्रोड्यूस करें तो वो हाइड्रोजन को क्या बोलते हैं, ग्रीन हाइड्रोजन। ठीक, ग्रीन हाइड्रोजन मिशन अभी जनवरी 2023 में ही लॉन्च किया गया था और कितना पैसा अलोकेट किया गया उसके पीछे, 19,700 करोड़ रुपीस, बराबर ना, राइट। और कितना टारगेट है 2030 तक 5 मिलियन मेगाटन हाइड्रोजन को प्रोड्यूस करना है, ग्रीन हाइड्रोजन को प्रोड्यूस करना है, बराबर ना। ओके, उसके अलावा एनर्जी ट्रांजिशन, Under the budget, rupees 35,000 crore was allocated for the priority capital investment towards the energy transition and net zero objectives and energy security by the Ministry of Petroleum and Natural Gas. अभी देखो एनर्जी ट्रांजिशन का मतलब क्या है कि जो जो जगह से अभी तक कार्बन एमिशन निकलता था, बराबर, उसकी जगह वो या तो रिड्यूस करना या तो कार्बन एमिशन ज़ीरो करना। अगर हम कोई ऐसे प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं कि जो कार्बन एमिशन को रिड्यूस कर रहा है या तो कार्बन एमिशन को ज़ीरो कर रहा है, तो उस प्रोजेक्ट को बोलते हैं एनर्जी ट्रांजिशन, बराबर ना। तो इसके लिए ऐसे प्रोजेक्ट्स के लिए कितना पैसा अलोकेट किया गया है पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस के द्वारा? 35,000 करोड़ रुपीज़, बराबर ना। ओके, नेक्स्ट है एनर्जी स्टोरेज प्रोजेक्ट्स, बराबर ना, उसके ऊपर भी फोकस किया गया है। अभी देखो हम इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर फोकस कर रहे हैं, अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर फोकस कर रहे हैं, लेकिन उसके लिए हमको एक तो चार्जिंग स्टेशन बनाना है मैक्सिमाइज, बैटरी स्टोरेज कैपेसिटी भी बढ़ानी पड़ेगी। तो यहाँ पे ये बैटरी स्टोरेज कैपेसिटी बढ़ाने की बात चल रही है कि अगर कोई बैटरी स्टोरेज सिस्टम बनाना चाहता है, कितनी कैपेसिटी का, 4000 मेगावाट आवर की कैपेसिटी का, तो इ-, उसको वायबिलिटी गैप फंडिंग ना मिलेगी, बराबर ना, to steer the economy on the sustainable development path. ये वायबिलिटी गैप फंडिंग क्या होती है कि फॉर एग्जांपल 100 करोड़ रुपया, 100 करोड़ रुपये की फंडिंग की रिक्वायरमेंट है, मार्केट से 80 करोड़ रुपया उसने, अ, रेज कर दिए आईपीओ के माध्यम से या फिर किसी न किसी माध्यम से। अभी उसको कितना पैसा का कम, का कम पड़ रहा है, 20 करोड़, तो ये 20 करोड़ सरकार दे देगी, उसको बोलते हैं वायबिलिटी गैप फंडिंग, बराबर ना। ओके। उसके अलावा सरकार ने ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम भी लॉन्च किया है। तो एक ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम के अंदर एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर में इंसेंटिवाइज किया जाएगा किसको, कि जो लोकल बॉडी, जो इंडिविजुअल्स, जो कंपनीज वो सस्टेन्ड, सस्टेनेबल प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम करेगी, इकोनॉमिकल प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम करेगी, एनवायरनमेंट के फोक-, के ऊपर जो फोकस करता है वो प्रोजेक्ट के ऊपर काम करेगी। ऐसे कंपनीज, इंडिविजुअल्स और लोकल बॉडीज़ को इंसेंटिवाइज किया जाएगा एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर में। कौन से प्रोग्राम के अंडर में, ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम के अंडर में, बराबर ना, राइट। फिर पीएम प्रणाम, पीएम प्रणाम के अंदर क्या किया जाता है, पहले तो पीएम प्रणाम का प्रो-, अ, फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, PM programme for the restoration, awareness, nourishment and amelioration of mother earth. जो हमारी मात-, अ, मातृभूमि है, बराबर ना, उसको रिस्टोर करना, उसको अवेयर करना, उसको नरिश करना, बराबर ना, ये पीएम प्रणाम प्रोग्राम का मेन ऑब्जेक्टिव है। कैसे? To, to incentivise the states and union territories to promote the alternative fertilizers and balance use of the chemical fertilizers, बराबर ना। तो जो हम केमिकल फर्टिलाइजर्स का ज़्यादा मात्रा में उपयोग करके हमारी मातृभूमि को नुकसान पहुंचा रहे हैं, राइट, तो उसको कम किया जाए और नेचुरल फर्टिलाइजर्स का यूज़ किया जाए, बराबर, अल्टरनेटिव फर्टिलाइजर का यूज़ किया जाए, लोगों को इंकरेज किया जाए इस स्कीम के अंडर में, बराबर ना, पीएम प्रणाम स्कीम के अंडर में, बराबर ना। तो, तो प्रणाम का फुल फॉर्म क्या है? PM programme for the restoration, awareness, nourishment and amelioration of the mother earth, बराबर ना। उसके अलावा गोवर्धन स्कीम भी लॉन्च की गई है। गोवर्धन स्कीम के अंडर में 500 waste to the wealth, waste to the wealth plants establish किए जाएंगे, बराबर ना, अंडर द गोवर्धन स्कीम। गोवर्धन का फुल फॉर्म क्या है? Galvanising the organic bio agro resources done, बराबर ना, राइट। ये गोवर्धन स्कीम के अंडर में कितने प्लांट्स बनाए जाएंगे? 500 waste to the wealth plants, बराबर ना। कितने इन्वेस्टमेंट में? 10,000 करोड़ के इन्वेस्टमेंट में। और ये 500 में 200 कॉम्प्रेस बायोगैस प्लांट आ गए और 300 कम्युनिटी और क्लस्टर बेस्ड प्लांट्स आ गए, बराबर ना। तो ये गोवर्धन स्कीम का फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है। कितने प्लांट्स बनाने जाने वाले हैं? 500 waste to the wealth plant, जो प्लांट वेस्ट को वेल्थ में बनाए ऐसे प्लांट्स, बराबर ना। उसमें से 200 कॉम्प्रेस बायोगैस प्लांट है, बराबर ना, और 300 कौन से हैं? कम्युनिटी और क्लस्टर बेस्ड प्लांट्स है, बराबर ना। ओके ओके। उसके अलावा भारतीय प्राकृतिक खेती बायो इनपुट रिसोर्स सेंटर बनाने जाने की बात चल रही है, बराबर ना। उसके अंदर 10,000 भारतीय प्राकृतिक खेती बायो इनपुट रिसोर्स सेंटर बनाए जाएंगे to support the 1 crore farmers to adopt the natural farming within the next 3 years. तो यहाँ पे जो फार्मर्स है वो नेचुरल फार्मिंग को एडॉप्ट करे और वा-, अ, उनके लिए उनको जो, अ, काऊ डंग वगैरह है, उनको जो नेचुरल रिसोर्सेज की जो रिक्वायरमेंट है वो उनको इजीली मिल जाए। तो ऐस-, इसके लिए भारतीय प्राकृतिक खेती बायो इनपुट रिसोर्स सेंटर बनाने की बात चल रही है। कितने करोड़ के खर्चे पे, बराबर ना, और मतलब सॉरी कितने, कितने ऐसे सेंटर बनाए जाएंगे? 10,000, बराबर ना, right. The resource centres will be create एक national level distributed micro fertiliser and pesticide manufacturing network, बराबर ना। तो ये रिसर्च सेंटर है ना, एक्चुअली वो फार्मर्स को माइक्रो फर्टिलाइजर प्रोवाइड करेंगे या तो, अ, और पेस्टिसाइड मैन्युफैक्चरिंग नेटवर्क प्रोवाइड करेंगे, बराबर ना, राइट। तो कितने, अ, सेंटर बनाए जाएंगे ऐसे? 10,000, ओके। उसके अलावा मिष्टी, मिष्टी नई स्कीम है। द गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है new scheme mangrove initiative for the shore line habitats and tangible incomes for mangrove plantation along the coast line and on the salt pan lands wherever feasible through convergence between the MNREGA, CAMPA and other sources. देखो क्या है फ्रेंड्स, ये गवर्नमेंट ने एक प्रोग्राम लॉन्च किया है मिष्टी प्रोग्राम। मिष्टी का फुल फॉर्म पहले तो mangrove initiative for the shore line habitats and tangible incomes, कि जो कोस्टल एरिया के अंदर जो लोग रहते हैं वो मैंग्रोव का ज़्यादा से ज़्यादा प्लांटेशन करें और उनकी इनकम को जनरेट करें, बराबर। इसके लिए मिस्टी प्रोग्राम लॉन्च किया गया है। और ये मिस्टी प्रोग्राम में से फंडिंग, ये प्रोग्राम के लिए फंडिंग कहाँ से दिया जाएगा? तो फंडिंग दिया जाएगा काम्पा फंड से। काम्पा का फुल फॉर्म क्या है? Compensatory afforestation fund management and planning authority. Compensatory afforestation fund management and planning authority, ये काम्पा फंड वही फंड है कि फॉर एग्जांपल कोई कंपनी कोई एग्रीकल्चर लैंड के ऊपर कोई बिजनेस एस्टेब्लिश करना चाहता है तो वो गवर्नमेंट को अप्लाई करता है कि भाई क्या मैं यहाँ पे अप्लाई कर सकता हूँ, क्या मैं यहाँ पे बिजनेस, अ, सेटअप कर सकता हूँ। तो गवर्नमेंट यहाँ पे कॉस्ट टू बेनिफिट रेशियो निकालती है कि ये एग्रीकल्चर लैंड है, क्या यहाँ पे हम बिजनेस एस्टेब्लिश करेंगे तो कौन इकोनॉमी में ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर सकता है। अगर गवर्नमेंट को लगता है कि भाई ये बिजनेस एस्टेब्लिश करने से इकोनॉमी को ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है तो गवर्नमेंट उसको परमिशन देती है। लेकिन वो कंपनी के मालिक ने एग्रीकल्चर लैंड के ऊपर बिजनेस को एस्टेब्लिश किया गया, इसके लिए गवर्नमेंट को उसको पैसा देना पड़ेगा। और ये पैसा गवर्नमेंट कौन से फंड में जमा करती है? काम्पा फंड के अंदर, बराबर ना। तो ये मिस्टी फंड के अंदर जो भी मिस्टी प्रोग्राम के अंदर जितना भी खर्चा होगा कहाँ से आएगा? काम्पा फंड से। और यहाँ पे ये मिस्टी प्रोग्राम के अंदर ये मैंग्रोव के प्लांटेशन के लिए मनरेगा के अंदर में जो लोग काम करते हैं उनको हायर किया जाएगा, तो उनको भी एम्प्लॉयमेंट मिलेगी, बराबर ना। ओके, उसके अलावा अमृत धरोहर, अमृत धरोहर ये भी एक नई स्कीम है। To encourage the optimal use of the wetlands and enhance the biodiversity, carbon stock, eco tourism opportunities and income generation for the local communities. तो जो लोकल कम्युनिटीज़ है, बराबर ना, अगर वो वेटलैंड्स का अगर, अ, प्रोटेक्शन करते हैं, बायोडाइवर्सिटी का प्रोटेक्शन करते हैं, इको टूरिज्म अपॉर्चुनिटीज़ को इनलेस करते हैं, बराबर ना, तो उनको यहाँ पे इंसेंटिवाइज किया जाता है। कौन सी स्कीम के अंडर में? अमृत धरोहर के अंडर में, बराबर ना। अल्टीमेटली अगर आप एनवायरनमेंट फ्रेंडली काम करते हो तो आपको इंसेंटिवाइज किया जाता है इस स्कीम के अंडर में, अमृत धरोहर, बराबर ना, राइट। तो आई थिंक आपको ये जो हमारी फिफ्थ प्रायोरिटी है, बराबर, उसके अंदर सब, अ, जो गवर्नमेंट के द्वारा इनिशिएटिव्स लिए जाने वाले हैं या तो फिर जो इनिशिएटिव्स लिए हैं उसके बारे में पता चल गया होगा। एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि भाई रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर हम कितना काम करने वाले हैं। तो एक तो ग्रीन हाइड्रोजन मिशन लॉन्च किया है, एनर्जी ट्रांजिशन के ऊपर काम करेंगे, एनर्जी स्टोरेज प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम करेंगे, राइट। उसके अलावा ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम लॉन्च किया गया है, बराबर ना। पीएम प्रणाम स्कीम लॉन्च की गई है, गोवर्धन स्कीम लॉन्च की गई है, बराबर ना, ओके। उसके अलावा भारतीय प्राकृतिक खेती बायो इनपुट रिसोर्स सेंटर बनाने की बात चल रही है, मिष्टी प्रोग्राम लॉन्च किया गया, एक नई स्कीम है, बराबर ना। अमृत धरोहर लॉन्च किया गया है, बराबर ना, ओके। तो आई थिंक आपको ये, अ, फिफ्थ प्रायोरिटी के अंदर अच्छे समझ में आया होगा। ओके फ्रेंड्स, तो अभी सिक्स्थ और सेवन्थ प्रायोरिटी बाकी है, अ, बजट पार्ट ए की, बराबर ना, और उसके बाद हम पार्ट बी डिस्कस करेंगे बजट के पार्ट 3 के अंदर, बराबर ना। तो आई थिंक आपको ये पार्ट 2 के अंदर अच्छे समझ में आया होगा फ्रेंड्स, बराबर ना, ओके। तो थैंक यू फ्रेंड्स, बाय।